UPTET 2020 के ऑफिशियल NOTIFICATION जारी करने के पीएनपी द्वारा शासन को भेजे गए प्रस्ताव को अभी तक मंजूरी नहीं मिलने के पीछे क्या वजह बताई जा रही है विभिन्न प्रकार के आर्टिकल के माध्यम से, इसके बारे में चर्चा होगी। साथ ही बात करेंगे डीएलएड प्रमाण पत्र वितरण के संदर्भ में क्या कुछ नोटिफिकेशंस आ रहे हैं। बीएड वार्षिक परीक्षा के संदर्भ में भी इस वीडियो में चर्चा करेंगे और साथ ही बात करेंगे पीईटी एग्जाम जो कि यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से ऑफिशियल NOTIFICATION जारी किया गया है और आवेदन लिए जा रहे हैं, अब तक कुल कितने आवेदन हो चुके हैं। साथ ही शिक्षा जगत से जुड़े कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों को भी डिटेल में हम लोग देखने वाले हैं, तो अंत तक बने रहिएगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। एनसीटीई द्वारा एक NOTIFICATION जारी करते हुए सभी राज्यों को निर्देशित किया गया था कि अपने राज्य के संबंधित टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट की वैलिडिटी को लाइफ टाइम करने के संदर्भ में NOTIFICATION जारी किया जाए। इसी के क्रम में पीएनपी ने शासन को एक बार फिर से प्रस्ताव भेजा है कि अभी तक 2011 से लेकर के अभी तक जितने 21 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी टेट क्वालिफाई हो चुके हैं उनके सर्टिफिकेट को फिर से रिन्यू करने के संदर्भ में और पूरा उनके सर्टिफिकेट को लाइफ टाइम करने के क्रम में। और साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं अगले सप्ताह शासन की मंजूरी के बाद NOTIFICATION जारी हो सकता है। तो ये प्रस्ताव को बहुत जल्दी हरी झंडी मिल जाएगी, क्योंकि उत्तर प्रदेश के माननीय बेसिक शिक्षा मंत्री जी ने पहले ही एक दो दिन पहले स्टेटमेंट दिया था कि वह भी उत्तर प्रदेश में केंद्र सरकार के इस फैसले का स्वागत करते हैं और जल्दी ही यूपी टेट के सभी सर्टिफिकेट को लाइफ टाइम के लिए वैलिड कर दिया जाएगा। तो अब अगले सप्ताह तक इसको मंजूरी भी मिल जाएगी शासन की। और साथ ही इस आर्टिकल के नीचे वाली लाइन को आप पढ़ेंगे तो ऑफिशियल NOTIFICATION कब जारी होगा, इसके क्रम में लिखा हुआ है कि 2020 के लिए NOTIFICATION इसी माह जारी होने के आसार हैं। पूरे आर्टिकल में यही चीज़ें बताई गई हैं कि अभी तक पीएनपी के प्रस्ताव को शासन के द्वारा मंजूरी इस वजह से नहीं मिला है क्योंकि जो प्रावधान करने हैं लाइफ टाइम करने के संदर्भ में, उसके संदर्भ में जो पहले शासनादेश जारी हुआ था उसमें संशोधन करके उसको पहले मंजूरी मिलेगा, उसके बाद से नया संशो-, संशोधित शासनादेश जारी होगा, उसके बाद पीएनपी के ऑफिशियल NOTIFICATION जारी करने के क्रम में आदेश जारी किया जा सकता है। क्या यही एक वजह है जिसकी वजह से पीएनपी को बार-बार नामंजूर किया जा रहा है शासन के द्वारा? नहीं दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये रेट्रोस्पेक्टिव डिसीजन था, मतलब कि 2011 से पहले के सभी टेट मान्य किए गए हैं। तो ये इस NOTIFICATION का वेट क्यों किया जा रहा है? ये तो कभी भी आप डिसीजन ले सकते हैं, जब पूर्वव्यापी ही फैसला लेना है तो आज लीजिए या फिर एक साल बाद लीजिए, वो तो मान्य होगा ही होगा। तो ये सिर्फ एक लोगों को बहलाने फुसलाने के लिए है कि आखिर कोई तो कारण बताए कि पीएनपी के द्वारा आखिर NOTIFICATION क्यों नहीं जारी किया जा रहा है, या, या फिर इतने दबाव के बाद भी शासन यूपी टेट का NOTIFICATION क्यों नहीं जारी कर रही है। तो ये छोटी सी वजह एक बता करके अपना पल्ला झाड़ने का कार्य पूरी तरीके से सरकार कर रही है। यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से आयोजित होने वाली पीईटी यानी कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए लगभग 15 दिन आवेदन करने की तिथि बीत चुकी है और अब तक कुल 9,20,000 से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। स्क्रीन पर आप इसके संदर्भ में आर्टिकल देख पा रहे होंगे। अभी भी काफ़ी लंबा वक्त बचा हुआ है आवेदन करने की अंतिम तिथि से पहले, तो ये उम्मीदें जताई जा रही हैं कि कम से कम 25 से 30 लाख आवेदन जरूर होंगे। प्रदेश की सरकार ने सभी वैकेंसीज को इस वजह से रोक रखा है कि पीईटी एग्जाम के बाद ही इसी के आधार पर समूह ग की भर्तियां यूपी ट्रिपल एससी के माध्यम से कंडक्ट कराई जाएंगी। और जितना कम समय अभी प्रदेश की वर्तमान कार्यकाल को बचा है, इतने कम समय में अगर सफलतापूर्वक पीईटी के एग्जाम को भी करा लिया जाए तो ये भी बहुत बड़ी उपलब्धि होगी प्रदेश सरकार की। तो इन सबको देखते हुए अभ्यर्थी लगातार इसकी मांग कर रहे हैं कि कम से कम एक वर्ष के लिए या तो पीईटी एग्जाम को टाल दिया जाए और सीधे भर्तियों के विज्ञापन जारी किए जाए, क्योंकि लोगों को उम्मीदें थी कि लगभग चार वर्ष तक प्रदेश की सरकार ने भले ही यूपी ट्रिपल एससी के माध्यम से कोई बड़ी भर्ती ना दी हो, लेकिन लगभग चार वर्ष से अभ्यर्थी लेखपाल की भर्ती का वेट कर रहे हैं और अन्य विभागों में भी भर्तियों का वेट कर रहे हैं। और चुनावी वर्ष में ये पीईटी एग्जाम को ला करके भर्तियों पर रोक लगाना कहीं ना कहीं प्रदेश सरकार के लिए अगले विधानसभा चुनाव में भारी पड़ सकता है। साथ ही बात करेंगे डीएलएड 2017 बैच के प्रमाण पत्र वितरण के विसंगतियों को लेकर के एक आईजीआरएस कंप्लेंट जो अभ्यर्थी के द्वारा दर्ज कराई गई थी, विभिन्न डायट्स के द्वारा पीएनपी सचिव को और संबंधित जिले के जिलाधिकारी को इसके क्रम में पत्र लिखे जा चुके हैं। उसी के क्रम में बुलंदशहर डायट प्राचार्य के द्वारा बुलंदशहर जिलाधिकारी महोदय को दिनांक 8 जून 2021 को एक पत्र लिखा गया, जिसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। जिलाधिकारी महोदय ने डायट प्राचार्य से अवगत करने के लिए बोला था कि आखिर समस्या क्या है और क्या कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से ये कंप्लेंट दर्ज कराया गया। जिसके बाद से पूरे मामले से बुलंदशहर के डायट प्राचार्य ने वहां के डीएम को अवगत कराया और साथ ही साथ पीएनपी सचिव को भी ये सुझाव दिया है कि कम से कम अभ्यर्थियों की सहूलियत को देखते हुए और अवैध रूप से वसूली के मामले को देखते हुए जो निजी डीएलएड संस्थानों के द्वारा प्रमाण पत्र या फिर मार्कशीट वितरण करने के संदर्भ में अभ्यर्थियों से मांग की जाती है पैसे की, इन सबको देखते हुए अब डायट के माध्यम से ही जिस प्रकार से यूपी टेट का सर्टिफिकेट वितरित किया जाता है उसी के तर्ज पर अब प्रमाण पत्र और मार्कशीट भी अभ्यर्थियों को डायट के माध्यम से ही दिया जाए, ना कि निजी डीएलएड संस्थानों के माध्यम से। बात करेंगे अब बीएड परीक्षा के संदर्भ में। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, प्रथम वर्ष बीएड अभ्यर्थियों को कई यूनिवर्सिटी के द्वारा प्रमोट किया जा रहा है और कई जगह उनको प्रमोट का लाभ नहीं दिया जा रहा है। स्क्रीन पर आप चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय की जो परीक्षाएं हैं वह दो जुलाई से प्रस्तावित होने जा रही हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बीएड फाइनल ईयर की परीक्षाएं एक सितंबर से होंगी और जो भी बीएड प्रथम वर्ष के अभ्यर्थी हैं उनको प्रमोट किया जाए या फिर उनकी परीक्षाएं करानी है, इन पर फैसला 15 जून 2021 तक कुलपति महोदय के द्वारा लिया जा सकता है। साथ ही बात कर ले रुहेलखंड विश्वविद्यालय की, तो यहाँ पर जुलाई माह से इनकी परीक्षाएं प्रस्तावित होने जा रही हैं और परीक्षा की अवधि घटा करके सिर्फ डेढ़ घंटे निर्धारित की कर दी गई है और प्रत्येक विषय का एक ही पेपर होगा और अभी तक कार्यक्रम तय नहीं है और बहुत जल्दी इनके एग्जाम शेड्यूल भी जारी कर दिए जाएंगे। आप लोग देख रहे हैं कि हर यूनिवर्सिटी के द्वारा जो एग्जाम्स हैं वो जुलाई से ही प्रस्तावित किए जा रहे हैं और इस हिसाब से पीएनपी और एससीईआरटी अभी तक ये क्लियर नहीं कर पाई है कि तृतीय सेमेस्टर अभ्यर्थियों को प्रमोट किया जाएगा या फिर परीक्षा हर हाल में कंडक्ट कराई जाएगी। कल दिनांक 11 जून 2021 को अभ्यर्थी एससीईआरटी कार्यालय पर उपस्थित थे। क्लियर कट आप बता दीजिए कि आपके मन में चल क्या रहा है और आप परीक्षा कराएँगे या फिर प्रमोट कराएँगे, लेकिन अभी तक उनके द्वारा कोई नोटिस या फिर कोई ऐसी जानकारी नहीं दी जा रही। उनके द्वारा यही कहा जा रहा है कि हम अभी अंतिम रूप से फैसले पर नहीं पहुँचे और जैसे ही फैसला होगा आप सभी को NOTIFICATION के माध्यम से सूचना दे दी जाएगी। आखिर आप फैसले पर पहुंचेंगे कब? इतना लंबा वक्त बीत चुका है, तृतीय सेमेस्टर कंप्लीट हुए लगभग चार महीने का वक्त होने जा रहा है और इन चार महीनों में आप एक डिसीजन तक नहीं ले पा रहे हैं कि परीक्षा होगी या फिर प्रमोट होगा। देखिए, अगर पीएनपी और एससीईआरटी तय कर लेती है कि हर हाल में तृतीय सेमेस्टर प्रमोट नहीं किया जाएगा और परीक्षा करानी होगी, तो ना तो सरकार कुछ करेगी और माननीय कोर्ट के माध्यम से भी अभ्यर्थियों को लाभ नहीं मिला था। आप लोगों ने देखा होगा जिनकी बैक लगी हुई थी 18 बैच में प्रथम या फिर द्वितीय सेमेस्टर में, उनको हर हाल में कोर्ट के माध्यम से भी राहत ना मिलते हुए उनको तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा देनी ही पड़ी थी। मतलब पीएनपी और एससीईआरटी जो करना चाहती है एक तरीके से वही होता है। तो अगर पीएनपी और एससीईआरटी परीक्षा कराने के भी पक्ष में है तो कम से कम अभ्यर्थियों का समय क्यों बर्बाद करिए कि यहाँ पर क्लियर कर दे कि वो तृतीय सेमेस्टर परीक्षा कंडक्ट कराना चाहेगी। इतना कंफ्यूजन बना करके रखा है कि अभ्यर्थी थर्ड सेमेस्टर पढ़े या फिर फोर्थ सेमेस्टर पढ़े, और अगर जिनकी सेकेंड सेमेस्टर में बैक लगी है उनकी तो स्थिति और ज़्यादा दयनीय है, क्योंकि ये भी बातें निकल करके आ रही हैं कि अगर आपकी बैक लगी हुई है जिनकी संख्या लगभग छिहत्तर हज़ार है तो उनको प्रथम सेमेस्टर के सारे पेपर देने होंगे, द्वितीय सेमेस्टर के बैक पेपर तो उनको हर हाल में देना ही देना होगा। और अगर इन अभ्यर्थियों को प्रमोट किया जाता है, मतलब उन्नीस बैच प्रमोट होता है, तो बैक की वजह से क्या इनको तृतीय सेमेस्टर में प्रमोट का लाभ नहीं दिया जाएगा या फिर दिया जाएगा? साथ ही क्या इनको तृतीय सेमेस्टर पढ़ना चाहिए या फिर प्रमोट किया जाएगा तो चतुर्थ सेमेस्टर पढ़े? मतलब जिनकी बैक लगी वो तो इतना ज़्यादा कंफ्यूज है कि प्रथम सेमेस्टर पढ़े, द्वितीय सेमेस्टर तो पढ़ना ही है जिनमें बैक होगी, थर्ड सेमेस्टर प्रमोट नहीं किया जाएगा तो थर्ड सेमेस्टर पढ़ना पड़ेगा, और चतुर्थ सेमेस्टर में पढ़े या ना पढ़े ये भी बहुत ज़्यादा उलझन बना हुआ है। तो पीएनपी और एससीईआरटी को चाहिए कि अगर आपकी परीक्षा कराने की मंशा ही है तो जुलाई में ही आप ओएमआर बेस्ड परीक्षा कराइए, सिर्फ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन हो, आपको जितना भी क्वेश्चन रखने होंगे आप उसके हिसाब से सेट करिए। और जिस प्रकार से यूपी टेट की परीक्षा के रिजल्ट की घोषणा लगभग एक महीने में पीएनपी के द्वारा कर दिया जाता है, तो अगर आप सब्जेक्टिव टाइप का पेपर कराएँगे तो उसमें रिजल्ट घोषित करने में आप फिर से ढाई से तीन महीने का वक्त लेंगे और ये बहुत खतरनाक समय होगा उन्नीस बैच के लिए। अगर ओएमआर बेस्ड पेपर होता है तब तो आपकी एक महीने में रिजल्ट की घोषणा हो जाएगी, मतलब अगस्त लास्ट तक आपके रिजल्ट की घोषणा हो सकती है अगर जुलाई मिड तक भी परीक्षा करा ली जाती है। उस कंडीशन में अगस्त लास्ट में आप फिर से आवेदन चतुर्थ सेमेस्टर के लिए ले लीजिए और उसके आधार पर आप चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा अगस्त माह में लास्ट में कंडक्ट करा लीजिए और अक्टूबर तक इनके रिजल्ट की घोषणा कर दीजिए। इसी कंडीशन में अभ्यर्थी आने वाली शिक्षक भर्ती में सम्मिलित हो सकते हैं, अन्यथा की कंडीशन में डीएलएड 2019 बैच का भविष्य बिल्कुल अधर में जा सकता है, जिसके लिए पीएनपी और एससीईआरटी पूरी तरीके से उतारू है। शिक्षा जगत से जुड़े कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों को देख लेते हैं। सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद के द्वारा दिनांक 11 जून 2021 को सभी जिलों के जिला विद्यालय निरीक्षक को एक पत्र लिखा गया है कि 2021 में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की परीक्षाओं में जो भी अभ्यर्थी इनरोल्ड थे उनके नाम, फादर नेम, या फिर मदर नेम में कोई भी अगर वर्तनी संबंधित त्रुटि हो गई है तो उसको करेक्शन करने के संदर्भ में ये NOTIFICATION जारी किया गया है। तो अगर आपके भी नाम के स्पेलिंग में कुछ गड़बड़ी हुई है तो आप अपने संबंधित कॉलेज से संपर्क जरूर कर लीजिएगा इसको सही कराने के संदर्भ। स्क्रीन पर आप इसके संदर्भ में आर्टिकल भी देख पा रहे होंगे। यूपी बोर्ड के छात्रों को नाम की त्रुटि सुधारने का मौका दो दिन के लिए वेबसाइट खोली गई है। अगर आपके भी नाम में कुछ करेक्शन कराना है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। लेकिन विशेष रूप से ध्यान ये देना है कि वर्ष 2021 की जो परीक्षा में हाई स्कूल और इंटरमीडिएट के अभ्यर्थी इनरोल्ड थे परीक्षा देने के लिए, सिर्फ उन्हीं के नाम में करेक्शन के लिए ये वेबसाइट ओपन की जा रही है। दोस्तों ये थी आज की कुछ प्रमुख खबरें। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।